hello my friends, मैं पायल और आपका स्वागत है cook with payal में। और फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो है बहुत ही ख़ास है और बिल्कुल आज मैं आपसे रेसिपी शेयर करने वाली हूँ गुड़, मेवे और सोंठ के लड्डू की रेसिपी। और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस खाने में ये है, साथ ही में इसके गुण भी भरपूर हैं। तो बिल्कुल कमर दर्द और बाकी अगर आपके बॉडीज़ में पेन हो उसके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है। साथ ही में सॉरी में भी ये लोग देते हैं खाने के लिए। और ये मैं बना रही हूँ लड्डू गोपाल की छट्टी के प्रसाद के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसकी रेसिपी को। फ्रेंड्स, लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने dry fruits को भून लेंगे। और यहाँ पे मैंने डाला हुआ है कढ़ाई में घी, और घी से जो हमारे मेवे का फ्लेवर है वो बहुत ही इन्हेंस होके आता है। आप चाहें तो कोई भी रिफाइंड या ऑयल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, पर घी में जो टेस्ट है वो बहुत ही अमेजिंग आता है। तो यहाँ पे घी मैंने लिया हुआ है, आप चाहें तो इस तरीके से बारीक काट के अपने dry fruits को भून सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाला हुआ है काजू और इसे हम हल्का हल्का सा भुनेंगे, बिल्कुल गोल्डन गोल्डन सा भुनना है। और मैं कह रही थी कि आप इस तरीके से बारीक काट के भी भून सकते हैं और चाहें तो खड़े भून सकते हैं। उसके बाद आपको उसे थोड़ा सा कूटना पड़ेगा। अब मैंने इसमें डाला है बादाम कटे हुए, साथ ही में इसमें हम और भी मेवे ऐड करेंगे। थोड़ा सा हमारा काजू और बादाम हल्का सा फ्राई हो जाए उसके बाद हम और मेवे इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए बिल्कुल गोल्डन गोल्डन सा आपको भुनना है। अब मैंने इसमें डाल दिया है चिरौंजी, और इन सारे ही मेवों का जो लड्डू में फ्लेवर है वो बहुत ही एनहेंस होके आता है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लड्डू बन के रेडी होते हैं। और घी में मेवे को फ्राई करने के बाद उसका जो टेस्ट है वो लड्डू में बहुत ही उम्दा आता है। तो देखिए इस तरीके से ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। और अब हम इसमें डाल लेंगे किशमिश। किशमिश को आप बाकी मेवों के संग ना फ्राई करिए, अलग से फ्राई करिएगा, क्योंकि ये देखिए फ्राई करने पे एकदम फूल जाते हैं गुब्बारे की तरह। देखिए अभी ये बिल्कुल फूल जाएंगे, अपने साइज़ में डबल हो जाएंगे। और देखिए बहुत ही अच्छे से ये भुन गए हैं, बिल्कुल साइज़ में डबल हो गए हैं। इसे हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको इसे नहीं फ्राई करना है, नहीं तो फिर फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। इसके बाद हम नारियल को भून लेंगे। यहाँ पे नारियल मैंने कद्दूकस किया है, आप चाहें तो बारीक बारीक काट भी सकते हैं। तो नारियल को भी हम भून लेंगे अच्छे से, जब तक इसमें से एक अलग सी खुशबू नहीं आने लगती। और नारियल जब भुनते हैं ना तो उसकी महक बहुत ही अच्छी आती है। तो लीजिए हमारे नारियल भी भुन गए हैं, अब इसे भी हम निकाल लेते हैं प्लेट में।
तो लड्डू बनाने के लिए हमें सारी चीज़ों को भून लेना है और लास्ट में हम सारी चीज़ों को एक साथ एक चीज़ में ऐड करेंगे और उसके लड्डू को बना लेंगे। तो यहाँ पे नारियल भुन गया है। अब हम थोड़ा सा छुआरा जो है मैंने बारीक काटा हुआ है उसे भून लेंगे। थोड़ा सा मैंने घी और ऐड किया है क्योंकि घी नारियल ने पूरा सक कर लिया था। और इस तरीके से हम बिल्कुल छुआरों को भी भून लेते हैं। आप अपनी बिल्कुल पसंदीदा इसमें dry fruits ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। आप चाहें तो इसमें मखाना भी ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल मखाने को काट लीजिए या फिर आप खड़ा ही भुन के उसे थोड़ा सा क्रश कर लीजिए। छुआरा हमारा बिल्कुल हो गया। अब हम सोट को बिल्कुल धीमे आंच पे, मीडियम फ्लेम पे भुन लेंगे ताकि इसमें थोड़ा सा कच्चा फ्लेवर जो है ना वो ख़त्म हो जाए। तो सोट को आप भुन के ही डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है लड्डू में। तो देखिए इस तरीके से हमने इसमें भुन लिया, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का सा कलर चेंज कर ले, उसके बाद आप इसे निकाल लीजिए। तो लीजिए हमारा सूट भी भुन के रेडी हो गया है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। और अब हम आटे को भुनेंगे क्योंकि हम लड्डू आटे में बना रहे हैं। तो इसी बिल्कुल कढ़ाई में हम आटा डाल लेते हैं और आटे को आपको थोड़ा देर तक भुनना है, जब तक इस ये बिल्कुल थोड़ा सा रेडिश कलर में नहीं आ जाता। धीमे आंच पे आपको भुनना है। मैंने इसमें घी कोई भी नहीं यूज़ किया है, बिल्कुल मैं इसे ड्राई ही भुन रही हूँ। तो बिल्कुल आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से मेज़रमेंट ले सकते हैं, इसमें कोई मैं मेज़रमेंट नहीं आपको बता रही हूँ, शेयर कर रही हूँ। आपको जितना लड्डू बनाना है उस हिसाब से आप आटा और मेवे बिल्कुल अपने चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो देखिए आटा भुन गया, इसमें हम डालेंगे सोंठ जो हमने बिल्कुल भुन के रखा हुआ है और हम गुड़ का बना रहे हैं तो इसमें मैंने गुड़ को बहुत ही अच्छे से क्रश कर लिया है, वो हम ऐड कर लेंगे। और साथ ही में ये देखिए जो मेवे हमने भुन के रखे ना उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए सारे मेवों को आपस में ऊपर नीचे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए हमारे मेवे भी बहुत ही अच्छे से भुन के रेडी हो गए हैं, इसमें हम ऐड कर लेंगे। और अब हम इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे, साथ में इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा mustard oil. जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें mustard oil पड़ता है और उसका टेस्ट जो है ना वो बहुत ही अच्छा आता है। तो बिल्कुल सॉरी में ये लड्डू अगर आप खाते हैं तो बिल्कुल कोई भी दर्द, कोई भी पीड़ा नहीं रह जाती है। और इसके हम बांध लेते हैं लड्डू। और हमारे यहाँ ये जो लड्डू है वो कृष्ण जन्माष्टमी के छठे दिन जब हम छठी मनाते हैं तो ये प्रसाद के रूप में चढ़ता है भगवान जी को। तो इसकी जो शेप है ना वो लड्डू के तरीके से नहीं बनती है, इस तरीके से लंबे लंबे बनते हैं। तो आप इसे बिल्कुल लड्डू के शेप में भी बना सकते हैं। मैं इसे बिल्कुल इस तरीके से लंबे लंबे बना रही हूँ। तो देखिए हमारे बिल्कुल सोठ और आटे, मेवे और गुड़ के लड्डू बिल्कुल तैयार हैं खाने के लिए और भोग लगाने के लिए हमारे छट्टी में। तो बिल्कुल आप लोग भी इस तरीके से ये लड्डू बनाइए। ये लड्डू सॉरी में भी खाया जाता है, जिसे दर्द जो होता है ना, कमर दर्द वगैरह सारे सही रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलूँगी नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ और तब तक के लिए thanks for watching my video. Bye my friends.